Hello friends, welcome back to my channel. और आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी वीडियो के बारे में और ऐसी ट्रिक के बारे में जो कि आपको शायद नहीं पता होगी और आप चाहते हैं कि कुछ ऐसा मिल जाए जिससे कि हमारे गेहूँ जल्दी जल्दी से सूख जाएं। अब सर्दियाँ आने वाली हैं, जो लोग गेहूँ धोकर खाते हैं, ये जो गेहूँ होते हैं इनको धोकर खाते हैं, उन लोगों के लिए अभी मुसीबत का समय आने वाला है। सर्दियाँ आने वाली हैं, आठ दस दिन लग जाते हैं गेहूँ को सूखने में। तो सीधा टॉपिक पर ही आऊँगी मैं, खींचतान कर बात नहीं करूँगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने जा रही हूँ जिससे कि आप सर्दियों में गेहूं को सिर्फ और सिर्फ छः से सात घंटों के अंदर सुखा पाएंगे, वो भी छः से सात घंटे के अंदर अंदर आप इसको पिसवाने के लिए भी लेके जा सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। सबसे पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और वीडियो पसंद आए तो बिल्कुल इसको फॉरवर्ड करना नहीं भूलेगा, ठीक है ना। तो चलिए मैं बताती हूँ एक बहुत ही अल्टीमेट ट्रिक जिसको कि आपको देखने में भी मज़ा आएगा और आपको करने में भी मज़ा आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी जो घर की गृहिणियाँ होती हैं वो गेहूं को धोकर खाना पसंद करते हैं, धोकर पिसवाना पसंद करते हैं, धोकर ही गेहूं का आटा बनवाना पसंद करते हैं। तो उन लोगों के लिए अब देखिए सर्दी आ रही है, बहुत ज़्यादा हैट्रिक हो जाता है गेहूं को सुखाना धोकर, ठीक है ना। तो मैं आज आपको ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे कि गेहूँ बहुत जल्दी सूख जाएंगे और सेम डे ही आप पिसवाने के लिए उन्हें भेज सकते हैं। तो धोकर गेहूं खाना तो बेस्ट होता है, आप सभी को पता है, धूल मिट्टी डस्ट सब निकल जाता है। तो मैं आपको ट्रिक बताती हूँ जिससे सर्दियों में बहुत जल्दी से आपका जो है गेहूं सूख जाएगा। तो ये एक थैला लेना है आपको, हाथ से बना हुआ थैला होना चाहिए। ये मैंने उल्टा करके रखा है जिससे कि मैं आपको सिलाई दिखा सकूँ। बहुत ही मजबूत सिलाई वाला ये थैला होना चाहिए, ठीक है। अगर आप फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं तो आप चैन लगा हुआ थैला ले लीजिए। देखिए बारीक सिलाई होनी चाहिए, कोने कोने से सिला होना चाहिए जिससे कि ये जल्दी से खुले ना सिलाई, ठीक है ना। तो आप चैन वाला थैला भी ले सकते हैं, चैन लगा सकते हैं, ठीक है। तो हमें तो आदत है तो हम इसी में ही सुखाते हैं अपने गेहूँ। तो देखिए इसमें आपको क्या करना है, ये अप्रॉक्स दस किलो वाला थैला है जिसमें हम पाँच किलो गेहूँ डालेंगे, ठीक है। तो ये देख लीजिए बड़े से थैले में हमने आधा भरा है थैला, ठीक है ना। तो अब इसको अच्छे से ऊपर से लॉक कर देंगे, गांठ लगा लेंगे। अब हम इसको उस चीज़ में सुखाएंगे जिसमें हम सुखाते हैं अपने कपड़े, वो है हमारी वॉशिंग मशीन का ड्रायर, ठीक है ना। तो इसके अंदर हम अपने गेहूं को सुखाएंगे। फ्रेंड्स मैं आपको बार बार कह रही हूँ, अगर आप पहली बार ये काम कर रहे हैं तो ऊपर से चैन लगा हुआ आप बैग ले सकते हैं, थैला ले सकते हैं, वो भी बहुत मजबूत। तो जिस तरीके से हम अपने कपड़े सुखाते हैं उसी तरीके से ड्रायर में डालकर आप ये गेहूं सुखा सकते हैं। और ये ट्रिक सच में काम करती है, अल्टीमेटली काम करती है ये ट्रिक। और मैंने बहुत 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 बार ये ट्रिक यूज़ करी है। हम समर्स में भी, हम समर्स में भी मतलब गर्मियों में भी हम लोग ये ड्रायर में गेहूँ डालकर ड्राई करते हैं, सुखाते हैं और अल्टीमेट वर्क करता है। तो बहुत ही अच्छी ये ट्रिक है और आप इसको एक बार ज़रूर यूज़ करके देखें। लेकिन आ, इसको कर, करते वक्त बहुत ही ज़्यादा सावधानी की ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर आप कच्ची सिलाई वाला जो है बैग लेंगे तो इससे आपकी वॉशिंग मशीन भी ख़राब हो सकती है। तो ध्यान रखिए, ये तो मजबूत सिलाई वाली आपको लेनी है बैग। और अगर आप बिगनर हैं, आप सीख रहे हैं या पहली बार यूज़ कर रहे हैं तो ऊपर से चैन लगा हुआ, मजबूत चैन लगी होना चाहिए, ठीक है ना। तो बस ये ध्यान रखना। और देखिए, ये देखिए मेरे हाथ में बिल्कुल पानी नहीं आ रहा है, ये सूख गए हैं, ये ड्राई हो गए हैं। सिर्फ और सिर्फ तीन से चार घंटे आप इनको धूप में सुखाएं या छः से सात घंटे के लिए आप पंखे की हवा में सुखाएंगे और ये बिल्कुल पिसवाने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो हम सेम डे ही सुखाकर सेम डे ही पिसवाने के लिए भेज देते हैं। तो ड्रायर का कमाल बहुत ही ज़बरदस्त है। पहले जब मैंने ये ट्रिक सुनी थी तो मुझे विश्वास नहीं हुआ था, बिलीव मी, मुझे विश्वास नहीं हुआ था कि ड्रायर ख़राब नहीं हो जाएगा, गेहूँ निकल जाएगा। तो जब उन्होंने हमें बताया, जो बहुत ही मतलब एजेड थी आ, महिला थी, उन्होंने बताया कि इस इस तरीके से अगर आप करोगे तो आपका काम बढ़िया हो जाएगा। तो हमने उस उस तरीके को फॉलो करा, जैसे जो जो मैंने बताया आपको वो वो फॉलो करेंगे तो आपके गेहूँ इन सर्दियों में तीन से चार घंटे में बिल्कुल सूख कर तैयार हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये ट्रिक हंड्रेड परसेंट काम करती है और आप, आप भी बहुत थोड़ा सा सावधानी की ज़रूरत है, लेकिन ये ट्रिक काम करती है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स आप लोग भी सुखा कर एक बार देखें और बस सावधानी को ध्यान में रखिए जो जो मैंने बताई है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं इतनी प्यारी प्यारी बढ़िया बढ़िया वीडियो आप लोगों के लिए बनाती हूँ, मेहनत करती हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ।